Hey guys welcome and welcome back to my channel so आज का हमारा प्रॉब्लम है maximum profit in job scheduling so इस प्रॉब्लम स्टेटमेंट में हमें क्या दे रखा है? यहाँ पे हमें एक एन जॉब्स दे रखे हैं। यहाँ पे आपको स्टार्ट टाइम एक एरे दे रखा है एंड टाइम एरे दे रखा है और एक प्रॉफिट एरे दे रखा है, ठीक है? आपको क्या करना है? यहाँ पे जॉब Scheduling करना है ताकि आपको क्या मिल सके? मैक्सिमम प्रॉफिट मिल सके। इस तरह से आपको जॉब Scheduling करना है, ठीक है? तो आपको रिटर्न करके यहाँ पे देना क्या है? यहाँ पे आपको मैक्सिमम प्रॉफिट देना है और साथ में इस बात का भी ध्यान रखना है कि कोई भी दो जॉब ना आपस में ओवरलैप नहीं होना चाहिए। अगर आप दो जॉब ले रहे हो, सपोज दोनों को स्केड्यूल कर रहे हो, तो आपको देखना होगा कि ये दोनों ना एक इंटरवल में ना आए, ठीक है? अगर एक जॉब आपका एक पॉइंट पे जाके एंड हो जाता है तो उस पॉइंट पे आप एक कोई दूसरा जॉब ले सकते हो जहाँ से वो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है? तो ये आपका प्रॉब्लम है। तो इसको पहले एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि प्रॉब्लम हमारा एग्जैक्टली है क्या और हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ओके? सो देखो, यहाँ पे मैंने क्या किया गया, एग्जाम्पल ले लिया है, तीनों एग्जाम्पल। तो हम एक एक एग्जाम्पल को समझते हैं पहले, ओके? सो यहाँ पे देखो आपको क्या दे रखा है, यहाँ पे आपको एक स्टार्ट टाइम दे रखा है, एक एंड टाइम दे रखा है और एक प्रॉफिट एरे दे रखा है, ठीक है? इसका मतलब है कि ये जो जॉब है स्टार्ट टाइम में जो है ये जीरो इंडेक्स पे, इसका मतलब है कि ये वन, ये टाइम स्टार्ट टाइम है एक जॉब का और एंडिंग टाइम इसका क्या है, थ्री है, ठीक है? फिर एक जॉब है जो दो पे स्टार्ट हो रहा है और एंडिंग टाइम इसका क्या है, फोर है, ठीक है? फिर आपका एक है जॉब जो थ्री पे स्टार्ट हो रहा है और फाइव पे एंड हो रहा है। फिर आपका क्या है, थ्री पे स्टार्ट हो रहा है और कहाँ पे एंड हो रहा है, सिक्स पे जाके एंड हो रहा है, ठीक है? तो इसको अगर लेते हो तो आप प्रॉफिट फिफ्टी अर्न करोगे, यहाँ से टेन करोगे, यहाँ से फोर्टी करोगे, यहाँ से सेवेंटी करोगे, ठीक है? तो आपको देखना है कि आप कैसे करोगे यहाँ पे जॉब का स्केड्यूल ताकि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न कर सको, ठीक है? तो देखो यहाँ पे आप क्या करोगे, इसको लोगे, इसको लोगे तो वन से लेकर थर्ड इसके बीच आपको कोई भी नहीं लेना है, आप थ्री से ले सकते हो, यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट आप कोई ले सकते हो, ठीक है? तो यहाँ पे सपोज हमने लिया फिफ्टी आई है, अब ये आ रहा है टू और फोर, टू और फोर इसके बीच भी एक है आपका टू और फोर, तो क्या आप यहाँ से लेना चाहोगे? तो यहाँ पे देख रहे हो कि आप टेन है और यहाँ से फिफ्टी अर्न कर रहे हो, तो यहाँ से मैं क्यों लूँगी, राइट? नहीं लूँगी ना। तो यहाँ फिफ्टी है, यहाँ टेन है, तो फिफ्टी को ही प्रीफर करेंगे ना, तो यहाँ से फिफ्टी ले लिया हमने, ओके। उसके बाद ये थ्री से स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि वन इसको हमने लिया है वन से थ्री वाले को, तो ये टू से फोर वाले को तो हम ले नहीं सकते, राइट, क्योंकि ओवरलैप हो रहा है ना टाइमिंग, तो यहाँ से हम लेंगे नहीं इसको। तो इसके बाद आ रहा है आपका थ्री पे दो जॉब स्टार्ट हो रहा है, एक फोर्टी प्रॉफिट देगा, एक सेवेंटी देगा। तो आप किसको लेना चाहोगे? ऑब्वियसली बात है कि आप सेवेंटी वाले को लेना चाहोगे। तो यहाँ से आप क्या करोगे, अगर सेवेंटी वालों को लेते हो तो यहाँ पे आपका टोटल प्रॉफिट क्या हो जाना है, आपका हो जाना है fifty plus seventy equals to one twenty profit हो जाएगा, ओके। ये आपको मिल गया।
तो इस तरह से आपको क्या करना है, ये मैक्सिमम प्रॉफिट आप कैसे स्केड्यूल कर रहे हो ये आपको नहीं दिखाना है, हमें सिर्फ ये दिखाना है, ठीक है, कि हमारा मैक्सिमम प्रॉफिट ये है। ओके, तो सेकेंड एग्जाम्पल को भी देख लेते हैं, समझ लेते हैं प्रॉब्लम को, फिर हम देखेंगे अप्रोच हमारा क्या हो सकता है। उसके बाद क्या है अपना one two three four five six, फिर आपका three five ten six, three five ten, I think मैंने कुछ गलत कर दिया क्या, वन टू थ्री फाइव नहीं है, one two three six, three five ten six nine, ये है आपका स्टार्टिंग टाइम और ये इन टाइम, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे ट्वेंटी अर्न करोगे प्रॉफिट, यहाँ से ट्वेंटी करोगे अर्न प्रॉफिट, यहाँ से हंड्रेड, यहाँ से सेवेंटी, यहाँ से सिक्सटी। ओके, तो आपका एक जॉब है वन पे स्टार्ट हो रहा है। सपोज आप इसको लेते हो वन थ्री को लेते हो, वन थ्री पे ले लेते हो वन एंड थ्री, तो यहाँ पे टेन प्रॉफिट हो रहा है आपका। फिर आपका क्या है कि आपका टू से स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे, ये भी आपको ट्वेंटी दे रहा है और फाइव तक जा रहा है। तो हम यहाँ पे इसको क्यों चूज करेंगे, क्योंकि फाइव यहाँ तक चला जा रहा है, तो हो सकता है कि इसके बीच भी कोई आए, इधर भी ट्वेंटी मिल रहा है, इधर भी ट्वेंटी मिल रहा है, तो हम इसको ले लेते हैं। ओके, फिर थ्री के बाद हम किसी को भी पिक कर सकते हैं, थ्री के बाद थ्री के साथ भी हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपना थ्री और टेन है। ओके, थ्री और टेन है। यहाँ पे अगर हम हंड्रेड करते हैं तो थ्री से लेकर टेन के बीच हमें कोई भी पिक नहीं करना पड़ेगा, राइट। तो थ्री से टेन के बीच अगर हम इसको ले लेते हैं, हंड्रेड लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, टेन प्लस हंड्रेड देगा, जो कि आपका वन हंड्रेड टेन हो गया। ओके, इसी बीच हमें पता चलता है कि दो और जॉब है, फोर और सिक्स से और सिक्स और नाइन से। यहाँ पे ये कितना देगा टोटल मिलके, वन थर्टी का देगा। तो हम इसको क्यों पिक करेंगे, नहीं करेंगे ना, तो वन थर्टी ये वाला कर लेंगे, ताकि हम थ्री से लेकर एक क्या करें, थ्री से लेकर नॉट थ्री से फोर से लेकर सिक्स तक का है, फोर से सिक्स तक का ले लिया हमने, फिर सिक्स से लेकर नाइन तक का ले लिया। ये क्या कर रहा है, ट्वेंटी दे रहा है, ये अपना क्या दे रहा है, सेवेंटी दे रहा है, ये सिक्सटी दे रहा है। टोटल कितना हो जाएगा आपका, वन फिफ्टी हो जाएगा, है ना। तो वन फिफ्टी आपका आंसर है। तो ये आपका क्या है, यहाँ पे ये आपका प्रॉब्लम था, आपने यहाँ पे प्रॉब्लम समझा कि प्रॉब्लम है क्या, हमें क्या चाहिए। ओके, अब हम इसे सॉल्व कैसे कर सकते हैं, तो ये प्रॉब्लम को ना हम जीरो वन नैपसेक के थ्रू सॉल्व कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं, देखो यहाँ पे आप पे डिपेंड करता है आपका चॉइस क्या है, आप लेना चाहते हो इस जॉब को या नहीं करना चाहते हो स्केड्यूल, है ना। हमें क्या करना है, जॉब स्केड्यूल करना है। तो अब क्या करोगे, हमें देखो यहाँ पे एक जॉब है, एक जॉब यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, ठीक है। और आपका चॉइस है, यहाँ पे चॉइस बनता है ना कि हम इसको ले या नहीं ले, या इसको ले या नहीं ले। हमें मेनली क्या देखना है, हमें प्रॉफिट देखना है। तो अपना चॉइस यहाँ पे है, हम इसको ले या नहीं ले, इसको ले या नहीं ले, इसको ले या नहीं ले, दो चॉइस बन रहा है यहाँ पे। तो जीरो वन नेक्स्ट सेक्ट में भी तो यही होता है ना, हमारे पास दो चॉइस होता है, एक आप लेते हो, एक बार नहीं लेते हो, ठीक है।
तो यहाँ पे भी है। अब जब आप किसी जॉब को पिक कर लेते हो तो उस कंडीशन में आपको क्या ध्यान रखना होगा? यहाँ पे आपको कंडीशन दे रखा है कि कोई भी जॉब जो अगला आप पिक करोगे इसके बाद, वो ओवरलैप नहीं होना चाहिए। हमें बस उस बात का ध्यान रखना होगा, राइट? तो हमें हमेशा इस बात का ध्यान रखना होगा। जब हम किसी जॉब को लेते हैं यहाँ पे, सपोज हमने इस जॉब को लिया, ठीक है, इस जॉब को हमने ले लिया, तो हमें ध्यान रखना होगा कि वन और थ्री के बीच, यानी थ्री, देखो थ्री स्टार्टिंग पॉइंट से आप किसी जॉब को ले सकते हो जो थ्री से स्टार्ट हो रहा है, लेकिन इसके बीच कोई भी ऐसा हो वो हमें नहीं चाहिए, ठीक है। अगर हम इसको ले लेते हैं तो दूसरा जॉब इस इंटरवल के बीच का नहीं होना चाहिए, हम उसे नहीं ले सकते। तो जब हम पिक करेंगे ना तो हम इस बात का ध्यान रखेंगे। तो इस बात का ध्यान रखने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा कि जो इंड है इसका इंड टाइम ये थ्री है, थ्री जो है ना इसका लोअर बाउंड निकाल देंगे हम। लोअर बाउंड क्यों निकालेंगे? लोअर बाउंड निकाल लेंगे क्यों? क्योंकि हम देखेंगे, देखो लोअर बाउंड में क्या होता है, कोई भी नंबर जस्ट ग्रेटर नंबर या इक्वल नंबर, ठीक है, थ्री से कोई स्टार्ट हो रहा हो या थ्री से जस्ट ग्रेटर हो, तो यही वही हमारे लिए आसान होगा ना, मतलब जस्ट उसके बाद वाला जॉब आप पिक करना चाहोगे, राइट। तो ये, ये लोअर बाउंड आप इसका निकाल दोगे तो ये आपको निकल के मिल जाना है। तो आप क्या करोगे, आपके पास चॉइस रहेगा कि जो इसका लोअर बाउंड होगा इस थ्री का, उसका इंडेक्स क्या है, उस इंडेक्स से आप स्टार्ट कर सकते हो, राइट। जैसे इस केस में क्या है, इसका लोअर बाउंड क्या निकलेगा थ्री का, तो थ्री से जो जॉब स्टार्ट हो रहा है, राइट, देखो यहाँ पे थ्री टेन से स्टार्ट हो रहा है, तो ये जब सपोज हमने इस जॉब को लिया है तो ये जॉब हमने ले लिया वन से थ्री के इंटरवल का, तो अब हम इसका लोअर बाउंड देखेंगे कि इससे जस्ट ग्रेटर नंबर कहाँ पे है, जस्ट ग्रेटर या इक्वल, लोअर बाउंड भी यही निकलता है। तो थ्री ये स्टार्टिंग में देखेंगे तो ये वाला आएगा, अपना ये ले सकते हैं हम, ये ले सकते हैं, ये ले सकते हैं, तो ये लोअर बाउंड आपको ये निकाल के देगा। तो फिर आपके पास चॉइस रहेगा कि हम ले या नहीं ले, ठीक है। तो इस तरह से जब आप किसी को पिक कर लोगे तो आपका रहेगा, बनेगा कि आपको इस कंडीशन का फुलफिल करने के लिए, कंडीशन का ध्यान रखने के लिए ओवरलैपिंग ना हो, हमें लोअर बाउंड निकालना है और वहाँ से उस जॉब को पिक करना है, ठीक है। अब फिर वहाँ पे जाके आप डिसाइड करोगे आपको पिक करना है या नहीं करना है। जो मैक्सिमम देगा हम वो करेंगे, अगर हम पिक नहीं करेंगे तो मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेगा क्या, अगर मिल जाएगा तो वही हम लेंगे, ठीक है। तो यही होता है ना हमारा जीरो वन नैपसैक में, तो यही होगा। और जब आप पिक नहीं करोगे तब आप क्या करोगे, सपोज आपने इस इंडेक्स पे पिक नहीं करा तो हम अगले इस इंडेक्स से देख सकते हैं, अगले वाले को देख सकते हैं ना। तो ये दो कंडीशन बनेगा अपना। तो मैं क्या करती हूँ, आपको कोड दिखा देती हूँ, कोड के थ्रू समझा देती हूँ एक बार।
मैंने यहाँ पे रिकर्सन से ट्राई किया, ये आपका क्या देगा ना टी दे देगा। तो आप कोड देख लो पहले। यहाँ पे हमने क्या किया, हमें क्या क्या दे रखा है? स्टार्ट टाइम दे रखा है इन टाइम दे रखा है प्रॉफिट दे रखा है, ये तीन चीज़ें दे रखी है हमें। तो यहाँ पे जो एन है सबका सेम ही है। तो एन आप फाइंड कर लो साइज़ सबका सेम है एन फाइंड कर लिया, आपका एन जॉब दे रखा है। हमने यहाँ पर क्या किया ना, एक वेक्टर बना लिया है टू डी वेक्टर बना लिया है, ताकि हम क्या कर सके इंसर्ट कर सके स्टार्टिंग टाइम क्या है किसी जॉब का एंड टाइम क्या है और प्रॉफिट क्या है। हमने यहाँ तीनों एक साथ लिखा ना, यहाँ पे जैसे, यहाँ पे तो एक इंडेक्स पे आपका ये रहेगा, दूसरे इंडेक्स पे ये रहेगा, है ना? तो ये वाली ये रहेगी यहाँ पे, ऐसे करके। तो इसको आप कैसे स्टोर कर सकते हो? आप क्या करोगे, यहाँ पे टू डी वेक्टर ले लोगे और ऐसे करके इंसर्ट कर सकते हो starting time end time profit twenty फिर यहाँ पे आप क्या कर सकते हो? टू इंसर्ट करोगे फाइव इंसर्ट करोगे ट्वेंटी ऐसे करके इंसर्ट कर सकते हो। ये हम क्यों कर रहे हैं वो भी देखोगे आप, ताकि हम तीनों को लेके जाके एक साथ मतलब बार बार ना करना पड़े, हम एक साथ स्टोर कर लेंगे। कर लिया हमने। तो इसके लिए क्या ज़रूरत पड़ेगी हमें? टू डी वेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, राइट? तो ये हमने इसलिए यहाँ पे टू डी वेक्टर लिया है। टू डी वेक्टर ले लिया है यहाँ पे हमने। और हम क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर लूप यूज़ करेंगे ताकि इस, इस जॉब जॉब नेम से ले रखा है ना ये वेक्टर, तो यहाँ पे सारे को इंसर्ट कर देंगे, start time, end time, profit कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इसको सॉर्ट इसको सॉर्ट कर देंगे जॉब को, ठीक है, ताकि हमें क्या मिले। यहाँ पे देखो जो सॉर्ट जो यहाँ पे करोगे ना, ये स्टार्टिंग टाइम के अकॉर्डिंग कर देगा आपका, ठीक है। और हम स्टार्टिंग टाइम को भी यहाँ पे सॉर्ट कर लेंगे। ये सॉर्ट क्यों कर लेंगे, ताकि हमें लोअर बाउंड फाइंड करने में अपना क्या होना ईजी हो। ईजी क्या हो, देखो लोअर बाउंड कैसे फाइंड होता है का, ये लोअर बाउंड काइंड ऑफ बोल सकते हो आपका बाइनरी सर्च आप यूज़ कर रहे हो, ठीक है। बाइनरी सर्च में हमें क्या सॉर्टेड रहता है, तो हम क्या करते हैं, किसी नंबर से जस्ट ग्रेटर नंबर फाइंड करना होगा हमें, तो हम फाइंड कर लेंगे ना। इसलिए हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग नंबर के बेसिस पे ही करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि देखो यहाँ पे आपके पास जब था कि आप सपोज इस जॉब को पिक करते हो, तो पिक करने के बाद आपका जो ये एंड टाइम है ना, हमें इसके अकॉर्डिंग देखना है कि इसका लोअर बाउंड क्या होगा। तो ये किसका देखोगे आप, स्टार्टिंग टाइम देखोगे ना, किसी भी जॉब का स्टार्टिंग टाइम क्या होगा, तो स्टार्टिंग टाइम देखोगे तो आप हमेशा स्टार्टिंग टाइम के साथ डील कर रहे हो, लेकिन वैल्यू आप देख रहे हो, लोअर बाउंड इसका निकाल रहे हो, लेकिन डील तो आप कर रहे हो स्टार्टिंग टाइम के साथ ही। तो यहाँ इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया, स्टार्टिंग टाइम को ही सॉर्ट कर दिया है, इन टाइम को सॉर्ट करने की जरूरत नहीं पड़ी हमें, ठीक है। हमने यहाँ पे सॉर्ट कर लिया है और यहाँ पे इंसर्ट कर लिया है स्टार्टिंग टाइम के साथ इन टाइम भी। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक रिकर्सिव फंक्शन है फाइंड, उसको हमने कॉल करा है। पहले तो जीरो इंडेक्स डाला है, जॉब है जो हमने यहाँ पे तीनों को इंसर्ट कर रखा है वो है, स्टार्टिंग टाइम वाला दे रखा है और एन दे रखा है जो साइज है अपना, ठीक है। यहाँ पे हम आएंगे, जब हम अपना क्या हो जाएगा, I greater than equals to N हो जाएगा तो हम रिटर्न जीरो कर देंगे, ये अपना बेस कंडीशन है, ठीक है। अब हमें कोई भी इंडेक्स को पे हमें अगर उसको हम क्या करते हैं, पिक कर लेते हैं, जॉब पिक कर लेते हैं, ठीक है।
तो उस कंडीशन में हमें ध्यान रखना होगा कि जो एंडिंग टाइम का जो लोअर बाउंड है वो इंडेक्स उसका फाइंड कर लें हम, ठीक है। तो इस तरह से आप क्या करोगे, इंडेक्स फाइंड कर दोगे। लोअर बाउंड में क्या होता है, आप जो एरे होता है वो यूज़ करते हो, और किसका फाइंड कर रहे हो वो यूज़ करना है आपको। तो हम इन टाइम पर कर रहे हैं, तो जिसी भी किसी भी इंडेक्स का जो सेकंड एलिमेंट है वही हमारा इंड टाइम है ना। इन टाइम यहाँ पे सेकंड में इंसर्ट कर रहे हो ना, पहले आप स्टार्ट टाइम करो फिर इन टाइम कर रहे हो, इसलिए आप यहाँ पे वो, वो वैल्यू दोगे और यहाँ पे बिगिन कर रहे हो, माइनस स्टार्ट बिगिन कर रहे हो, ताकि आपको इंडेक्स मिल सके कि कौन सा इंडेक्स का आप पिक कर सकते हो अगला पिक करने के बाद। तो आपके पास यहाँ दो चॉइस है, पिक करने का नहीं करने का। तो किसी भी इंडेक्स को पिक करोगे तो प्रॉफिट आपको देखना है, तो प्रॉफिट कहाँ पे इंसर्ट कर रहे हो, इस इंडेक्स पे कर रहे हो, सेकेंड इंडेक्स पे, तो जॉब आई टू ये आपको मिल जाएगा। फिर फाइंड आप कॉल करोगे, प्लस फाइंड इंडेक्स, इंडेक्स कर रहे हो क्योंकि आपने इस आई को पिक कर रखा है, तो उस कंडीशन में आपको देखना होगा कि हम कोई भी इंटरवल के बीच का ना ले, उस इंडेक्स वाला ले जो कि क्या है उसका लोअर बाउंड है इन टाइम का। तो आप यहाँ पे इंडेक्स लोगे, फिर जॉब लोगे, स्टार्ट टाइम एंड लोगे, ओके। ये पिक का हो गया। जब आप नहीं पिक करोगे तब क्या करोगे, तब आप क्या करोगे, अगले इंडेक्स से देखोगे, आई प्लस वन कर लोगे, जॉब स्टार्ट टाइम एंड, और इन दोनों में जो आपको मैक्सिमम देगा वो आपका क्या होगा, यहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट होगा, ओके। ये हो गया। लेकिन ये आपका टी एल ई दे देगा, तो हम क्या करेंगे, इसको मेमोराइजेशन कर लेंगे। तो मेमोराइजेशन में क्या करते हैं, हम एक एरे यूज़ करते हैं जिसमें हम क्या करते हैं, वैल्यू रखते हैं, राइट। तो एरे का साइज क्या होगा, अपना एन होगा। जो यहाँ पे चेंज क्या हो रहा है, एक ही वेरिएबल चेंज हो रहा है ना, आई इंडेक्स, तो यहाँ पे इंडेक्स कहाँ तक जा सकता है, एन तक जा सकता है, राइट। तो लेस देन एन तक जा सकता है। तो यहाँ पे डी पी हमने ले लिया एक वेक्टर एन और माइनस वन से इनिशलाइज कर दिया है, और सारे जो है यहाँ पे फंक्शन फाइंड में उसको भी इंसर्ट कर दिया है यहाँ पे, ठीक है। तो पहले अपना क्या करेंगे, I less than equals to N होगा तो रिटर्न जीरो कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट तो आपका होगा नहीं ना, तो जीरो ही रिटर्न करोगे ना, इसलिए यहाँ पे जीरो रिटर्न कर रहे हो आप। तो पहले तो आप चेक कर लोगे कि आप पार्टिकुलर इंडेक्स के लिए आपने पहले से फाइंड कर रखा है क्या, तो हम बार बार फाइंड ना करें, राइट। तो यहाँ पे अगर पहले से कर रखा है तो हम डी पी I done कर देंगे, अदरवाइज हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस करेंगे और यहाँ पे स्टोर जो कर रहे होंगे वैल्यू ये डी पी I में कर लेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका ये सबमिट हो जाएगा। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर देना। Thank you.